हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का स्टडी POWER के यूट्यूब चैनल पे। आज हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे Rajya Sabha से रिलेटेड क्वेश्चंस। ये Rajya Sabha का पार्ट टू होगा। अगर आपने पार्ट वन नहीं देखा है तो प्लीज़ उसे ज़रूर देखें। चाहे आप किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हो, railway हो, Haryana police हो, पटवारी हो, NTPC हो, एसएससी हो, Rajya Sabha से रिलेटेड क्वेश्चंस हैं वो हर एग्ज़ाम में पूछे जाते हैं। तो आपका कोई एग्ज़ाम में Rajya Sabha से कोई भी क्वेश्चन ना छूटे, इसके लिए आप इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और share जरूर करें और चैनल को subscribe करना ना भूलें। तो चलिए शुरू करते हैं आज की हमारी वीडियो। आज का हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, Rajya Sabha के सभा Rajya Sabha का सभापति कौन होता है? Rajya Sabha के जो चेयरमैन हैं वो कौन होते हैं? तो भारत के जो उपराष्ट्रपति हैं वही Rajya Sabha के जो हैं सभापति होते हैं। वर्तमान में भारत के उपराष्ट्रपति कौन है? तो वो है एम वेंकैया नायडू। याद रखना आप सभी को, क्या नाम है उनका? एम वेंकैया नायडू। चलिए चलते हमारे अगले क्वेश्चन पे। निम्नलिखित में से कौन सदन का सदस्य हुए बिना इसके अध्यक्ष के रूप में कार्य कर सकता है? इनमें से कौन है जो सदन का सदस्य हुए बिना भी इसके अध्यक्ष के रूप में कार्य कर सकता है? तो वह है भारत का उपराष्ट्रपति। भारत का जो उपराष्ट्रपति है वो बिना किसी सदन का सदस्य हुए अध्यक्ष के रूप में कार्य कर सकता है। चलिए चलते हमारे अगले क्वेश्चन पे। Rajya Sabha के सभापति की अनुपस्थिति में Rajya Sabha का संचालन कौन करता है? अगर Rajya Sabha के जो सभापति हैं अगर वो प्रेजेंट नहीं है तो उनकी अनुपस्थिति में जो है Rajya Sabha का संचालन कौन करता है? तो Rajya Sabha के उपसभापति जो हैं वो Rajya Sabha का संचालन करते हैं सभापति की अनुपस्थिति में। तो चलिए चलते अगले क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, Rajya Sabha की दो बैठकों के मध्य समांतराल कितना होता है? Rajya Sabha की जो दो बैठकें हैं उनके बीच का जो समांतराल है, उनके बीच का जो टाइम गैप है वो कितना होता है? छः माह का, यानी सिक्स मंथ्स का टाइम उनके बीच में होता है। चलिए चलते हमारे अगले क्वेश्चन पे। भारतीय Rajya Sabha पहली बार कब गठित की गई थी? भारत की जो Rajya Sabha है वो पहली बार कब गठित की गई थी? तो ये 1952 में जो है Rajya Sabha पहली बार गठित की गई थी। चलिए चलते हैं हमारे अगले क्वेश्चन पे। Rajya Sabha को भंग करने का अधिकार किसे प्राप्त है? Rajya Sabha को भंग करने का अधिकार किसे प्राप्त है? तो इनमें से किसी को भी जो है वो Rajya Sabha को भंग करने का अधिकार नहीं है, क्योंकि Rajya Sabha कभी भी भंग नहीं होती है, एक स्थायी सदन है। Rajya Sabha है वो कभी भी डिसॉल्व नहीं होती।
चलिए चलते हमारे अगले क्वेश्चन पे। ऐसे व्यक्ति कौन है जो Rajya Sabha के सदस्य होते हुए Rajya Sabha और लोकसभा दोनों में बोल सकते हैं? ध्यान से क्वेश्चन पढ़िएगा। ऐसे कौन व्यक्ति हैं जो Rajya Sabha के सदस्य होते हुए Rajya Sabha और लोकसभा दोनों में बोल सकते हैं? तो वे मंत्री जो Rajya Sabha के सदस्य हैं, वे मंत्री जो Rajya Sabha के सदस्य हैं वो Rajya Sabha और लोकसभा है वो दोनों में बोल सकते हैं। निम्नलिखित में से कौन Rajya Sabha की एकांतिक शक्ति के अंतर्गत आता है? इनमें से कौन है वो Rajya Sabha की एकांतिक शक्ति के अंतर्गत आता है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, अखिल भारतीय सेवाओं का सृजन है। अखिल भारतीय सेवाओं का जो सृजन करना है वो Rajya Sabha की एकांतिक शक्ति यानी Rajya Sabha के पास ही जो है वो अखिल भारतीय सेवाओं का सृजन करने का अधिकार है। चलिए चलते हैं हमारे अगले क्वेश्चन पे। यदि केंद्रीय संसद को राज्य सूची में शामिल विधायी शक्तियों और विषयों को ग्रहण करना है तो इस आशय का प्रस्ताव किसके द्वारा पारित किया जाएगा? ध्यान से क्वेश्चन सुनिएगा। यदि केंद्रीय संसद को राज्य सूची में शामिल विधायी शक्तियों या विषयों को ग्रहण करना हो तो इस आशय का प्रस्ताव किसके द्वारा किया जाएगा? इस क्वेश्चन में बताया गया है कि हमारे संविधान में जो वो तीन सूचियां हैं, संघ सूची, राज्य सूची और समवर्ती सूची। राज्य सूची, संघ सूची में जो विषय वर्णित है उनके बारे में सिर्फ केंद्र सरकार कानून बना सकती है। राज्य सूची में जो विषय वर्णित है उनके बारे में सिर्फ राज्य सरकार कानून बना सकती है। और जो समवर्ती सूची है उसके जो विषय हैं उन पर दोनों सरकारें हैं वो कानून बना सकती हैं। तो इस क्वेश्चन में बताया गया है कि राज्य सूची के जो विषय हैं जिन पर राज्य कानून बना सकता है, राज्य सरकार कानून बना सकती है, उन विषयों को अगर केंद्र सरकार अपने अधिकार में लेना चाहे, यानी राज्य सूची के जो विषय अगर वो संघ सूची में जाना चाहे तो इसके द्वारा जो प्रस्ताव है वो किसको पारित किया जाएगा? तो Rajya Sabha को पारित किया जाएगा। Rajya Sabha में जो वो कानून पारित किया जाएगा। जब Rajya Sabha उसको पारित कर देती है तब वो जो विषय है वो राज्य सूची से केंद्रीय सूची में चला जाएगा। चलिए चलते हमारे अगले क्वेश्चन पे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, लोकसभा द्वारा पारित धन विधेयक Rajya Sabha द्वारा भी पारित मान लिया जाता है यदि उच्च सदन उस पर किसी समय सीमा में कार्य संपादन न कर सके। यानी लोकसभा में आपको पता होगा धन विधेयक पारित किया जाता है और फिर जब धन विधेयक है वो लोकसभा से पारित होकर Rajya Sabha द्वारा भी कब पारित मान लिया जाता है? चौदह दिन के अंदर अंदर। आप सभी को पता होगा Rajya Sabha है वो धन विधेयक को जो है वो अस्वीकार नहीं कर सकती है, वह सिर्फ चौदह दिन के लिए उसको रोक सकती है। अगर चौदह दिन हो जाते हैं तो वह अपने आप जो है वो Rajya Sabha से पारित मान लिया जाता है। चलिए चलते हमारे अगले क्वेश्चन पे। राष्ट्रपति द्वारा Rajya Sabha के सदस्यों का नामांकन का नियम किस देश के संविधान से लिया गया है?
ध्यान से देखिए क्वेश्चन, राज्य, राष्ट्रपति द्वारा Rajya Sabha के सदस्यों के नामांकन का जो नियम है वो किस देश के संविधान से लिया गया है? तो आयरलैंड के संविधान से लिया गया है। यानी आयरलैंड के संविधान से जो है वो Rajya Sabha के सदस्यों के नामांकन का नियम है वो लिया गया है। चलिए हमारा अगला क्वेश्चन है, ऊपरी सदन के कितने सदस्यों की नियुक्ति भारत के राष्ट्रपति द्वारा की जा सकती है? ऊपरी सदन, ऊपरी सदन यानी अपर हाउस, अपर हाउस क्या है? Rajya Sabha. तो Rajya Sabha में जो राष्ट्रपति है वो कितने सदस्य मनोनीत कर सकते हैं? तो बारह सदस्य जो है वो मनोनीत कर सकते हैं। इसका ऑप्शन बी जो है वो राइट आंसर होगा। और Rajya Sabha की बात, सॉरी लोकसभा की बात करें तो लोकसभा में जो है वो दो सदस्य है वो राष्ट्रपति मनोनीत करते हैं। चलिए चलते हैं हमारे अगले क्वेश्चन पे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रपति द्वारा Rajya Sabha के लिए कला, साहित्य, विज्ञान आदि क्षेत्रों से बारह सदस्यों को मनोनीत करने की व्यवस्था भारतीय संविधान के अं-, किस अनुच्छेद के अंतर्गत आती है? यानी हमने अभी अभी देखा कि जो Rajya Sabha में जो है राष्ट्रपति बारह सदस्यों को मनोनीत करते हैं, तो ये बारह सदस्य जो मनोनीत किए जाते हैं वो संविधान के किस अनुच्छेद में जो इस बात का वर्णन किया गया है? तो अनुच्छेद अस्सी, अनुच्छेद अस्सी के अंतर्गत जो है Rajya Sabha में जो है वो बारह सदस्यों को मनोनीत करने का प्रावधान है वो किया गया है। याद रखना आप सभी को कौन सा आर्टिकल है, तो वो है आर्टिकल अस्सी। चलिए चलते हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। सर्वप्रथम किस फिल्म अभिनेता को Rajya Sabha का सदस्य मनोनीत किया गया था? सबसे पहले किस फिल्म अभिनेता को जो है वो Rajya Sabha का सदस्य मनोनीत किया गया था? तो वो किया गया था पृथ्वीराज कपूर को। याद रखना है कि इसका राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन ए पृथ्वीराज कपूर। हमारा अगला क्वेश्चन है, Rajya Sabha के लिए नामित प्रथम फिल्म अभिनेत्री कौन थी? Rajya Sabha के लिए नामित प्रथम फिल्म अभिनेत्री कौन थी? तो वो थी नरगिस दत्त। क्या नाम था उनका? नरगिस दत्त। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन ए नरगिस दत्त है वो प्रथम फिल्म अभिनेत्री थी जो Rajya Sabha के लिए नामित हुई थी। अगर फिल्म अभिनेता की बात करें प्रथम तो वो कौन थे? पृथ्वीराज कपूर, जो हमने पहले क्वेश्चन में देखा था। चलिए चलते हमारे अगले क्वेश्चन पे। Rajya Sabha में किस राज्य के प्रतिनिधियों की संख्या सर्वाधिक है? Rajya Sabha में किस राज्य के प्रतिनिधियों की संख्या सर्वाधिक है? तो उत्तर प्रदेश की है। पता होगा आप सभी को उत्तर प्रदेश को Rajya Sabha में कितने सीटें मिली हुई हैं? तो इकतीस सीटें जो हैं वो उत्तर प्रदेश को Rajya Sabha में मिली हुई हैं। और Rajya Sabha में जो ओ, ओ, सीटों का जो आवंटन है वो किस आधार पर किया जाता है? तो जनसंख्या के आधार पर, पॉपुलेशन के आधार पर जो है वो राज्यों को सीटें हैं वो Rajya Sabha में दी जाती हैं। जिस स्टेट की जनसंख्या ज़्यादा होगी उसको ज़्यादा सीटें मिलेंगी, जिस स्टेट की जनसंख्या कम होगी, पॉपुलेशन कम होगी, तो स्टेट को जो है वो कम सीटें मिलेंगी। तो उत्तर प्रदेश की भारत में सबसे ज़्यादा पॉपुलेशन है, तो इसलिए उत्तर प्रदेश को सबसे ज़्यादा सीटें भी मिली हैं। थर्टी वन सीटें जो हैं वो Rajya Sabha में उत्तर प्रदेश को मिली हैं। चलिए चलते हमारे अगले क्वेश्चन पे। Rajya Sabha के सभापति कौन थे? Rajya Sabha के पहले सभापति है वो कौन थे? तो वो थे डॉक्टर एस राधाकृष्णन जो है वो Rajya Sabha के पहले सभापति थे।
चलिए चलते हमारे अगले क्वेश्चन पे। Rajya Sabha के पहले उपसभापति कौन थे? Rajya Sabha के पहले उपसभापति कौन थे? तो उसका आंसर होगा ऑप्शन, राइट आंसर होगा option A, S V Krishnamurthy Rao. S V Krishnamurthy Rao है वो Rajya Sabha के पहले उपसभापति थे। याद रखना आप सभी को, इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए। चलिए चलते हमारे अगले क्वेश्चन पे। किन राज्यों का Rajya Sabha में प्रतिनिधित्व नहीं है? इनमें से जो कौन से राज्य हैं उनका Rajya Sabha में प्रतिनिधित्व नहीं है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी, उपरोक्त सभी। अंडमान निकोबार द्वीप समूह, लक्षद्वीप और चंडीगढ़, तीनों का जो है वो Rajya Sabha में प्रतिनिधित्व है वो नहीं है। चलिए चलते हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। आज का ये हमारा लास्ट क्वेश्चन होगा। इस समय Rajya Sabha के उपसभापति कौन है? इस समय Rajya Sabha के उपसभापति कौन है? तो इसका राइट आंसर होगा option D, Harivansh Narayan Singh. Harivansh Narayan Singh है वो अब Rajya Sabha के जो है वो उपराष्ट्र उपसभापति हैं, डिप्टी चेयरमैन है। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी, हरिवंश नारायण सिंह। याद रखना आप सभी को नाम। तो इसी के साथ हमारी ये वीडियो ख़त्म होती है। अगर आप सभी को ये वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और share जरूर करें और चैनल को subscribe करना ना भूलें। तो मिलते हैं कल एक नेक्स्ट वीडियो के साथ।